गुड इवनिंग स्टूडेंट, आपका स्वागत है मेरे यू इस यूट्यूब चैनल इंडिका biology पे। आज मैं आप लोगों को PPT पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन कैसे बनाते हैं और इनमें किस चीज़ की सावधानियाँ होनी चाहिए और यदि आप एजुकेशनल से रिलेटेड या अपने सब्जेक्ट या कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे आप PPT बनाना चाह रहे हैं तो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन अलग-अलग तरीके से होता है। यदि आप किसी टॉपिक पर प्रेजेंटेशन दे रहे हैं तो उसके लिए जो है PPT कैसे तैयार करें, तो सबसे पहले Play Store जाए में जाएंगे हम और वहाँ पर हम लोग सर्च करेंगे WPS। तो ये WPS मैंने ओपन करके रख लिया है, तो हम लोग सीधा वहीं पर चलते हैं, WPS ओपन करते हैं, है ना। तो इसको डाउनलोड कर लेना है। और इसमें सबसे क्या है, और भी बहुत सारी ऐप हैं जिनके द्वारा हम लोग पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन तैयार कर सकते हैं, बट इसमें आप बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही अच्छे ढंग से बना सकते हैं और किसी भी तरीके का कोई भी परेशानी इसमें नहीं आएगा। तो चलिए हम लोग WPS में चलते हैं। तो ये आ गए हम लोग WPS office पे, है ना। तो इस ऑफिस में आते ही आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद इसमें आपको लॉगिन आईडी बोलेगा। लॉगिन आईडी करने के बाद आप क्या करेंगे, ओपन कर लेंगे। तो मैंने बहुत सारे पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बना के रखा हुआ है, तो इस तरीके से आपको भी बनाना है, तो ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। ये जो प्लस वाली जो आपको दिखाई दे रही है साइन, यहाँ इसको टच कर लेंगे। इसको टच करते ही आपको ब्लैंक का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है ना। तो जैसे इसको हमने टच किया तो PPT क्रिएट न्यू, तो आप डॉक्यूमेंट्स भी बना सकते हैं, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन भी कर बना सकते हैं, एक्सेल बनाना चाहें तो एक्सेल बना सकते हैं, पीडीएफ भी का इसमें ऑप्शन है, टेक्स्ट लिखना है तो टेक्स्ट कर सकते हैं, स्कैनर है, अदर फोल्डर्स वगैरह हैं, ठीक है। तो इसको जैसे ही मैंने ओपन किया तो PPT को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन जो है वो बनेगा, ठीक है। तो आपको स्टार्टिंग में ही जैसे मैंने अभी बना के रखा है स्ट्रक्चर ऑफ प्लांट सेल के लिए, तो वैसे ही आप अलग-अलग टॉपिक के लिए बना सकते हैं, है ना, बहुत ही आसान है। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको ब्लैंक आएगा, है ना। ब्लैंक आते ही साथ उसमें लिखा हुआ रहेगा टेक्स्ट में, आप वहाँ पर एडिट करें करके। तो आप वहाँ पर अपना टॉपिक, जो भी टॉपिक है आप उसका नाम लिख सकते हैं बहुत ही आसानी से, ठीक है। इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हैं बहुत ही ईजी तरीके से, जैसे कि हमने यहाँ पर इसको अभी पिंक कलर पे कर रखा है, है ना। इसको मैं अभी ग्रीन कलर कर दूंगा तो ये ग्रीन कलर हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही आसानी से हम इसका कलर चेंज कर सकते हैं, इसमें बॉर्डर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। और ये बॉर्डर जो है आप डॉट लाइन वाला भी यूज़ कर सकते हैं और इसकी मोटाई थिकनेस को भी बढ़ा सकते हैं इस तरीके से, ठीक है।
तो ये सारे ऑप्शन आपको इसमें मिलेंगे। उसके बाद क्या करना है, आपने उसमें टाइप कर लेंगे और टाइप करके उसमें एडिट करके, सॉरी टाइप करके आप उसमें जो भी आपका टॉपिक है उसको लिख लेंगे, ठीक है। तो यदि आप किसी टॉपिक पे प्रेजेंटेशन देना चाह रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं तो प्रेजेंटेटेड बाय करके अपना नाम लिखेंगे। आप कौन सी क्लास से, कौन सी कक्षा से हैं उसको पूरे डिटेल में लिखिए, ठीक है। किस सेमेस्टर के जो आप छात्र हैं उसको लिखना है, कौन सी टॉपिक पे दे रहे हैं, कौन से पेपर का ये टॉपिक है, ठीक है। और आपके जो गाइडर हैं, जो इन्होंने आपको गाइड किया है, उनका आप लिखेंगे गाइडेड बाय, ठीक है। उनका जो पोस्ट है उनको उसके नीचे लिखना है, ठीक है, इस तरीके से। और इसमें बीच में जैसे हमने यहाँ पर स्ट्रक्चर ऑफ प्लांट सेल के बारे से आज हम पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बना रहे हैं, तो मैंने यहाँ पर प्लांट सेल के स्ट्रक्चर आप नेट से भी निकाल सकते हैं, नेट में बहुत सारी फ़ोटोज़ आपको मिल जाएंगी, ठीक है ना। तो अच्छी फ़ोटोग्राफ रखेंगे तो एक अच्छा आपका पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनेगा और उसको अच्छे मार्क्स भी मिलेंगे, ठीक है ना। तो जितनी अच्छी हो उतने अच्छे फ़ोटोग्राफ आप लीजिए, क्लियर होनी चाहिए सारे फ़ोटोग्राफ्स, है ना। और ज़्यादा से ज़्यादा इसमें आपको किसी भी तरीके का जो लिमिटेशन है कि आप इसका जो कलर है, है ना, बैकग्राउंड है, वो हमेशा वाइट रखें ताकि सभी वर्ड्स जो हैं क्लियर दिखाई दे सकें, है ना। तो ये चीज़ें करना है। फिर नेक्स्ट स्लाइड में जाने के लिए जैसे अभी इसके बीच में मुझे कोई एक और स्लाइड ऐड करना है तो यहाँ पर प्लस स्लाइड करके दिया हुआ ऑप्शन, इसमें जाएंगे और यहाँ पर ये कंपेयर के नीचे में दिया हुआ है ब्लैंक वाला, ठीक है। तो ये ब्लैंक करेंगे तो एक नई स्लाइड आ गई। जैसे इसमें मेरे को फिर से लिखना है कुछ, तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ प्लांट सेल करके, ठीक है। ये देखिए प्लांट सेल, ये हो गया, ठीक है। और इसको मैंने क्या किया, अब कलर करूँगा इसको, इसको थोड़ा सा अच्छे से मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ। तो हाईलाइट करने के लिए हम इस तरीके से कलर यूज़ कर सकते हैं, कोई सा भी आप यूज़ करिए, कोई दिक्कत नहीं। बॉर्डर अगर आपको देना है तो बॉर्डर आप दे सकते हैं बिल्कुल, उसकी थिकनेस बढ़ा दीजिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इसको लंबा कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, सारे ऑप्शन इसमें मिलेंगे आपको। बहुत ही आसानी से आप इसको सेट कर सकते हैं कहीं पर भी। तो ये ऑप्शन रहता है। अगर आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो इसको डबल क्लिक करेंगे, इसमें डिलीट का ऑप्शन आ जाएगा, ये डिलीट हो गया। अगर ये पूरा पेज ही डिलीट करना है तो ये आप पेज में जाएंगे और डिलीट कर देंगे तो ये पेज डिलीट हो गया, ठीक है। तो आप बीच में कोई से भी पेज ऐड कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि अगर आपने एक बार स्लाइड बना लिया तो बीच में नहीं आएगा, ठीक है। तो इसमें बीच में ऐड करने का भी ऑप्शन है। फिर जैसे अगर यदि आप स्ट्रक्चर ऑफ प्लांट सेल के बारे से बता रहे हैं तो व्हाट इज़ सेल, सबसे पहले सेल क्या है वो बता दीजिए, ठीक है। ये सारे कंटेंट्स जो हैं आपको खुद लिखना है। अगर आप अपने लिए प्रेजेंटेशन बना रहे हैं तो सभी का प्रेजेंटेशन जो है वो अलग-अलग होना चाहिए, ठीक है ना।
तो आप जितना अच्छा कंटेंट उसमें डालेंगे, जितने अच्छे आपने उसमें राइटिंग करेंगे, वो आपके लिए बेस्ट माना जाएगा, है ना। तो और जो इसका कलर है, जो टेक्स्ट का कलर है, ये ज़्यादातर मोस्टली ब्लैक कलर होना चाहिए ताकि वो अच्छा लगे, या फिर कोई डार्क कलर, ठीक है। तो कोई से भी आप अपने मनपसंद जो आपका कलर होगा वो डार्क कलर यूज़ करेंगे तो अच्छा लगेगा। पीछे का जो बैकग्राउंड है वो लाइट रखें। बैकग्राउंड आप इसमें डाल भी सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं भी डाल सकते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट स्लाइड में जाएंगे, फिर वैसे ही हमने what is cell organelle, cell organelle क्या है उनके बारे से बताया, ठीक है। अगर देखिए अब इसके बीच में मेरे को लग रहा है कि मुझे सेल की हिस्ट्री भी देनी है, तो मैंने यहाँ पर एक प्लस साइड स्लाइड का ऑप्शन चूज़ किया और मैंने यहाँ पे लिख दिया। ये देखिए टेक्स्ट का ऑप्शन दिया हुआ है, आपने शेप कोई शेप लेना है तो यहाँ से शेप भी उठा सकते हैं, ठीक है। जैसे हमने उठा लिया, हम्म, किसको लें, चलिए ये इसको ले लेते हैं, ठीक है। देखिए ये बीच में आ गया, इसको आप कम ज़्यादा जैसा करना है वैसा कर सकते हैं। तो इसके अंदर आपको कुछ लिखना है, ठीक है। तो history of cell, history of cell, ठीक है। तो ये हिस्ट्री ऑफ सेल हो गया। तो इसमें आप इसको और हाई मोटा कर सकते हैं इस तरीके से,
नहीं लेकिन जितने लोग का लगा है ना आत्माराम जो उनको दोबारा नहीं निकाला जाएगा यही कंफर्म है। संविदा है ना संविदा में नहीं निकालते हैं। हम लोग का संविदा भी नहीं है ना हम लोग का जो कॉलेज वाला आता है ना वो अतिथि में आता है हम लोग का। इसलिए ना हर साल निकाल देते हैं।
ठीक है। तो फिर देखिए हिस्ट्री ऑफ सेल हो गया ना। फिर इसके नीचे आप कोई भी कंटेंट ऐड कर सकते हैं, उसकी हिस्ट्री, सेल की हिस्ट्री किसने दी, रॉबर्ट हुक ने, ठीक है, कब दी, वो सब सारी चीज़ें इसके नीचे में आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। ओके, तो मैं आगे चलता हूँ। फिर वह हमने व्हाट इज़ सेल ऑर्गेनेल, तो आप एक सीक्वेंस पे लिखेंगे, एक सिनॉप्सिस भी यहाँ पर सामने में आप सिनॉप्सिस भी बना सकते हैं, जैसे अभी मैंने नहीं बनाया। तो बेस्ट PPT बनाने के लिए क्या कर सकते हैं आप, जैसे ही फर्स्ट स्लाइड आपने दिया उसके बाद यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, सिनॉप्सिस के लिए एक अलग से स्लाइड बना सकते हैं या कंटेंट लिख सकते हैं कि आप उसमें क्या-क्या चीज़ मेंशन करने वाले हैं, ठीक है। व्हाट इज़ सेल, फिर सेल की हिस्ट्री बता दिए, फिर सेल ऑर्गेनेल बता दिए, फिर एक एक सेल ऑर्गेनेल, जितने सेल ऑर्गेनेल है उन सारे सेल ऑर्गेनेल का उनका नाम लिख लिए, ठीक है। उनके बाद उनका स्ट्रक्चर बताए, उसके बाद उनका फिर फंक्शन बता दीजिए, फिर लास्ट में आप plant cell and animal cell में डिफरेंस भी बता दीजिए। तो इस तरीके से देखिए मैंने स्ट्रक्चर ऑफ क्लोरोप्लास्ट यहाँ पर बना रखा है, ठीक है। ये मैंने नेट से इमेज को डाउनलोड किया और फिर यहाँ पर ला के पेस्ट कर सकते हैं। पिक्चर आप यहाँ पे लगा सकते हैं, देखिए इस तरीके से जाएंगे, कोई से भी पिक्चर आप चूज़ कर सकते हैं और उसको यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, ठीक है।
तो बहुत ही आसानी से फिर नेक्स्ट स्लाइड में जाएँगे तो स्ट्रक्चर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया मैंने बना रखा है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। फिर एक नई स्लाइड है जिसमें मैं कोई पिक्चर ऐड करना चाहता हूँ, ठीक है। तो जैसे मैंने क्या चीज़ को ऐड कर रहा है, इसको क्लोरोप्लास्ट को फिर से मैं यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ, तो ये क्लोरोप्लास्ट फिर से आ जाएगा, ठीक है। यदि आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं। फिर लास्ट में आपने क्या करना है, थैंक यू करके छोटा सा टेक्स्ट लगा देना या कोई सा अच्छा सा इमेज वगैरह डाल के उसमें थैंक्स करके लिख सकते हैं, ठीक है। तो बेस्ट PPT बनाने के लिए क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, तो सबसे पहले है कि आप कोई भी एकदम ऐसा कलर चॉइस ना करें जो आँखों पे गड़े, ठीक है। एकदम लाइट कलर या फिर एकदम डार्क कलर यूज चूज़ करें, थोड़ा भड़कीला कलर ना यूज़ करें, है ना।
समझ नहीं आता है रोज।
तो लाइट कलर यूज़ करना है ताकि वो आप जब प्रेजेंटेशन दें तो सामने वाला जो बैठे हैं आपके गाइडर या फिर बाकी जो स्टूडेंट हैं उनको अच्छा लगे देखने में, ठीक है। जो लेटर का जो फाउंट है वो एरियल ब्लैक पे होना चाहिए, तो उसमें क्या है एक अच्छा इमेज बनता है, एक अच्छा प्रेजेंटेशन माना जाता है उसको, है ना, उस फाउंट से लेकर। तो इस तरीके से आप सारी चीज़ें बना सकते हैं। फिर जैसे स्ट्रक्चर है, ऊपर में आपको लिखना है स्ट्रक्चर ऑफ सेल, है ना, तो स्ट्रक्चर ऑफ प्लांट सेल, तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे स्ट्रक्चर ऑफ प्लांट सेल, ठीक है। मैंने ये लिख लिया। अब मैं इसको क्या करूँगा, क्लिक करके यहाँ पर ले जा सकते हैं और आप इसको थोड़ा सा मोटा कर सकते हैं, इसको बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन आपको इसमें मिलेंगे, ठीक है। कलर करना है तो आप इसको ऐसे इस तरीके से कलर कर सकते हैं, तो ये बन जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। फिर इसको क्या करना है, लास्ट में जैसे पूरा बन गया, आपने चेकआउट कर लिया, लास्ट में थैंक वाली स्लाइड डाल दी है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसमें डन का ऑप्शन दिया हुआ है ऊपर में, ये डन कर देंगे। जैसे ही डन होगा उसके बाद एडिट का ऑप्शन है, यदि आपको लग रहा है कि मैं कुछ और इसमें एडिट करना चाहती हूँ या करना चाहता हूँ तो आप आराम से इसमें कर सकते हैं। उसके बाद आप इसको सेव कर दीजिए तो ये सेव हो जाएगा। इस तरीके से फिर ये आपके फाइल में आ जाएगा और परमानेंट सेव हो जाएगा। इसको आप फिर अपने प्रेजेंटेशन के लिए आप किसी भी कंप्यूटर पे या फिर आप पेन ड्राइव पे इसको ले सकते हैं और प्रेजेंटेशन देने जा सकते हैं बहुत ही आसानी से। थैंक यू. तो आप मेरे चैनल में यदि आप पहली बार हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट्स भी करिए, ठीक है। Thank you.
आराम से करना।